नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी वर्कशीट नंबर ट्वेंटी वन। यह आपकी पठन अभियान की कार्यपत्रिका है और आज की हमारी थीम है अली की समझदारी। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका section A B C D लिखेंगे, डेट डालेंगे जो कि है दस फरवरी दो हज़ार बाईस, आपका नाम लिखेंगे और आपके टीचर का नाम लिखेंगे और उसके बाद ये वर्कशीट को शुरू करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। प्यारे बच्चों, जल ही जीवन है। प्रकृति ने हमें बहुत सारी चीज़ें दी हैं, जैसे जल, वायु, खाना, दवाइयाँ आदि। इन्हें हम सबको संजोकर रखना चाहिए। आइए आज हम अली की समझदारी की कहानी पढ़ते हैं और जानते हैं कि उसने किस प्रकार जल को बर्बाद होने से बचाया। चलिए देखते हैं। अली घर में पढ़ाई कर रहा था, तभी उसकी नज़र बाहर नल पर पड़ी। नल से पानी ज़मीन पर टपक रहा था। आसपास का फर्श गीला हो गया था। अली ने एक लोटा जल के नीचे रख दिया। पानी अब लोटे में गिरने लगा। थोड़ी देर में लोटा भर गया। अली ने लोटे का पानी पौधों में डाल दिया। तो अली ने क्या किया कि पानी खराब हो रहा था, उसको लोटे में भरकर पौधों में डाल दिया। तो हम देखते हैं अब क्या करते हैं। हमें इसी तरीके से पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए। जो भी हमारे पास पानी एक्स्ट्रा होता है या हम ये कह सकते हैं कोई नली, नल या टैप कुछ भी खुला हुआ है, कुछ भी है, तो उसको हम इकट्ठा करके पौधों के लिए प्रयोग कर सकते हैं और घर के बाकी कामों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपके घर में आपको ही सामने यदि आपके घर में आपके ही सामने पानी का नल खुला हो तो आप क्या करोगे? अपने विचारों को अपनी कॉपी में लिखिए। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, पहला नल बंद कर देंगे, नल बंद कर देंगे। दूसरा, नल के नीचे बाल्टी रख देंगे, है ना। तो इस तरीके से हम पानी को वेस्ट होने से बचा सकते हैं। प्यारे बच्चों, पेड़ हमारे लिए क्यों उपयोगी हैं? अपने शब्दों में लिखिए। पेड़ हमारे लिए बहुत तरीके से उपयोगी है। क्यों? क्योंकि पेड़ों से हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। वो क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, चलिए हम लिख लेते हैं। जस्ट वेट। पेड़ों से हमें, पेड़ों से हमें शुद्ध हवा, शुद्ध हवा, वायु, भोजन, फल, फूल, लकड़ी व दवाइयाँ दवाइयाँ मिलती हैं। अतः ये, अतः पेड़ हमारे लिए हमारे लिए उपयोगी हैं। ठीक है? पेड़ों से हमें शुद्ध हवा, भोजन, फल, फूल, लकड़ी व दवाइयाँ मिलती हैं। अतः पेड़ हमारे लिए उपयोगी हैं। सब्जियाँ भी मिलती हैं, वो भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए पौधे के भागों के नाम लिखिए। ये पौधा हमें दिया गया, इसके हमें नाम लिखने हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये क्या है? ये है फूल, ये है तना, ये है पत्ती और ये सबसे नीचे होती हैं जड़ें। तो पौधे में सबसे नीचे जड़ें, उसके ऊपर तना, फिर पत्तियाँ, फूल फूल के बाद वो फल बनता है और उसमें बीज निकलता है। चलिए, मज़ेदार गतिविधि क्या है आपकी? प्यारे बच्चों, आज हम सब मिलकर एक शपथ लेंगे कि हम अपने और अपने परिवार के किसी भी सदस्य के जन्मदिन पर एक पेड़ लगाएंगे और उसकी देखभाल करेंगे। तो आपका बर्थडे जब भी आए या आपकी फैमिली में किसी का भी आए तो आप एक पेड़ लगाइए और उसकी देखभाल करिए, उसे पानी दीजिए, खाद दीजिए ताकि वो अच्छे से उग सके। अब ये यहाँ पर देखिए, ये चित्र दिया गया है, ये आपस में क्या बातें कर रहे होंगे इसके बारे में आपको लिखना है और अपनी टीचर के साथ शेयर करना है। तो उम्मीद है वर्कशीट आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।